नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इलेक्ट्रिकल की और कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो देखो आज का पहला क्वेश्चन शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है the phenomena of crimping occurs. देखो जो क्रिपिंग होता है ये एमीटर में होता है या फिर वाट मीटर में होता है या फिर वोल्ट मीटर में होता है या फिर वाट आवर मीटर में होता है। तो इसका आंसर होगा जो क्रिपिंग होता है वो हमारा वाट आवर मीटर में होता है, जिसको हम एनर्जी मीटर भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। तो ये क्रिपिंग क्या होता है, देखो ये हमारा एक एनर्जी मीटर का फिगर है। जो एनर्जी मीटर होता है उसमें एक एल्यूमिनियम का डिस्क होता है जो रोटेट करता है। जब इस एनर्जी मीटर में कोई भी लोड नहीं होता है फिर भी अगर ये जो डिस्क होता है ये रोटेट करता है तो उसको हम क्या कहते हैं, क्रिपिंग कहते हैं। और ये हमारा एनर्जी मीटर या वाट आवर मीटर में होता है। ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है a three phase four wire system is commonly use for. देखो जो three phase four wire system होता है इसको हम प्राइमरी डिस्ट्रीब्यूशन में यूज करते हैं या फिर सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में यूज करते हैं या फिर प्राइमरी ट्रांसमिशन में यूज करते हैं या फिर सेकेंडरी ट्रांसमिशन में यूज करते हैं। तो इसका आंसर होगा जो three phase four wire system होता है इसको हम सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये हमारा सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन का फिगर है। इसमें देखो थ्री फेज फोर वायर है, देखो R phase Y phase B phase means three phase wire हो गया और ये जो है ये हमारा न्यूट्रल वायर है, तो इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, three phase four wire system है। और इसमें देखो जब हम किसी हाउस को इलेक्ट्रिसिटी साथ इलेक्ट्रिक करंट के साथ कनेक्शन करते हैं, इलेक्ट्रिक सप्लाई के साथ कनेक्शन करते हैं, तब देखो थ्री फेज में से किसी एक फेज को कनेक्शन करेंगे और न्यूट्रल के साथ कनेक्शन करेंगे। ये हाउस नंबर थ्री था। ये हाउस नंबर टू देखो, इसमें देखो ये जो फेज है ये इस फेज के साथ कनेक्शन हुआ है और ये न्यूट्रल के साथ कनेक्शन हुआ है। ये हाउस नंबर वन देखो, ये और एक फेज के साथ कनेक्शन हुआ है और न्यूट्रल के साथ कनेक्शन हुआ है। तो इसीलिए जो three phase four wire system होता है इसको हम सेकेंडरी डिस्ट्रीब्यूशन में यूज करते हैं, क्योंकि न्यूट्रल की जरूरत होता है और थ्री फेज में से किसी एक फेज को हम कनेक्शन करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है salient pole type rotor as compare to cylindrical pole type rotor. देखो एक होता है salient, salient pole type rotor होता है, दूसरा होता है सिलिंड्रिकल पोल टाइप रोटर। तो ये दोनों को अगर हम कंपेयर करेंगे तो ये जो सालिएंट पोल टाइप रोटर होता है इसका डायमीटर कम होता है और एक्सियल लेंथ ज़्यादा होता है, या फिर इसका डायमीटर ज़्यादा होता है एक्सियल लेंथ कम होता है, या फिर इसका डायमीटर और एक्सियल लेंथ दोनों कम होते हैं, या फिर इसका डायमीटर और एक्सियल लेंथ दोनों ज़्यादा होता है। तो इसका आंसर होगा जो सालिएंट पोल टाइप रोटर होता है इसका डायमीटर इसका डायमीटर ज़्यादा होता है और एक्सियल लेंथ कम होता है as compare to cylindrical pole. Means जो सेलेंट पोल टाइप रोटर होता है इसका डायमीटर ज़्यादा होता है सिलेंड्रिकल पोल से और इसका लेंथ कम होता है सिलेंड्रिकल पोल से। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये है सेलेंट पोल टाइप का और ये होता है हमारा सिलेंड्रिकल पोल टाइप का। इसका डायमीटर ज़्यादा होगा, इसका डायमीटर कम होगा, इसका एक्सियल लेंथ कम होगा, इसका एक्सियल लेंथ ज़्यादा होगा। और एक बात याद रखो, जो हमारा स्पीड का फॉर्मूला क्या था, speed is equal to one twenty F divide by P होता है। मीन्स जिसका पोल ज़्यादा होगा उसका स्पीड कम होगा, तो इसीलिए जो हमारा सिलेंड्रिकल पोल टाइप होता है इसका स्पीड ज़्यादा होता है, इसीलिए इसमें पोल नंबर ऑफ पोल कम होता है। और सैलेंट पोल टाइप का जो होता है इसमें पोल नंबर ऑफ पोल ज़्यादा होता है। ये भी आपको याद रखना होगा। तो option number B is the correct answer. Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है इन ए ट्रांसफार्मर। देखो जो ट्रांसफार्मर में जब हम ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं और शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं, तो अब देखो ओपन सर्किट और शॉर्ट सर्किट टेस्ट दोनों हम लो वोल्टेज साइड में करते हैं, या फिर ओपन सर्किट टेस्ट को हम लो वोल्टेज में और शॉर्ट सर्किट को हाई वोल्टेज में करते हैं, या फिर ओपन सर्किट टेस्ट को हम हाई वोल्टेज साइड में करते हैं और शॉर्ट सर्किट टेस्ट को हम लो वोल्टेज साइड में करते हैं, या फिर ओपन सर्किट शॉर्ट सर्किट दोनों को हम हाई वोल्टेज साइड में करते हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो ट्रांसफार्मर में जब हम ओपन सर्किट टेस्ट करते हैं और शॉर्ट सर्किट टेस्ट करते हैं तो जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है उसको हम लो वोल्टेज साइड में करते हैं और जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है उसको हम हाई वोल्टेज साइड में करते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये वाला फिगर देखो, ये होता है हमारा ओपन सर्किट टेस्ट। देखो ये जो हाई वोल्टेज साइड है ये ओपन है और टेस्ट करते हैं हम लो वोल्टेज साइड में, और ये होता है short circuit test. Short circuit में देखो हम जो लो वोल्टेज है इसको शॉर्ट शॉर्ट सर्किट किया गया है और जो हाई वोल्टेज है इधर हम मेजर मेजरमेंट करते हैं, टेस्ट करते हैं। तो इसीलिए एक ट्रांसफार्मर में ओपन सर्किट टेस्ट को हम लो वोल्टेज साइड में करते हैं और शॉर्ट सर्किट टेस्ट को हम हाई वोल्टेज साइड में करते हैं। और इसके साथ साथ आपको यह भी याद रखना होगा जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है इस, इससे हम क्या मिलता है, हमें आयरन लॉस का आयरन लॉस मालूम होता है, और जो शॉर्ट सर्किट टेस्ट होता है इससे हमें कॉपर लॉस मालूम होता है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा इसका करेक्ट आंसर। Then देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है air use in air blast circuit breaker. देखो जो एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर होता है उसमें जो एयर का हम यूज करते हैं वो उसमें लिस्ट बहुत कम कार्बन डाइऑक्साइड होता है, या फिर वो आयनाइज होना जरूरी होता है, या फिर उसमें ऑयल मिस्ट जरूरी होना होता है, या फिर must be free from moisture. Means जो एयर होता है एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में जो एयर होता है उसमें मॉइस्चर से फ्री होना चाहिए। तो इसका आंसर होगा एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में जो एयर का यूज करते हैं वो must be free from moisture, means उसमें मॉइस्चर का value zero percent means moisture absent होना चाहिए, मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। ये होता है हमारा एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का फिगर। देखो इसमें ये है एयर चैम्बर, यहाँ से एयर रहता है ये, और इधर जो एयर रहता है वो मॉइस्चर से फ्री होना चाहिए, मीन्स मॉइस्चर नहीं होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर।
देन देखो next question, shaded pole motor are not provided with. देखो जो शेडेड पोल टाइप मोटर होता है उसमें कैपेसिटर नहीं होता है, या फिर कम्यूटेटर नहीं होता है, या फिर सेंट्रीफ्यूगल स्विच नहीं होता है, या इनमें से कुछ भी नहीं होता है। तो इसका आंसर होगा जो शेडेड पोल मोटर होता है उसमें ना ही कैपेसिटर होता है, ना ही कम्यूटेटर होता है, ना ही सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इनमें से कुछ भी नहीं होता है, ये होता है। देखो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। और ये जो फिगर है ये हमारा शेडेड पोल मोटर का फिगर है। इसको हम शेडेड पोल क्यों कहते हैं, क्योंकि इसका जो पोल होता है, पोल का एक देखो इसको दो, दो भाग में भी डिवाइड किया गया है, ये एक पोर्शन है और ये और एक पोर्शन है। ये छोटा सा जो पोर्शन है इसमें एक हमारा ये जो ब्लैक देखो, ये जो ब्लैक, ये जो ब्लैक का बैंड है ये हमारे कॉपर का वायर का बाइंडिंग होता है, इसको ही हम कहते हैं शेडिंग कॉयल। ये जो पोल है इसमें भी देखो शेडिंग कॉयल है, इसीलिए इसके पोल में शेडिंग कॉयल है, इसलिए इसको हम शेडिंग पोल मोटर कहते हैं। और इसमें कैपेसिटर नहीं होता है, कम्यूटेटर भी नहीं होता है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच भी नहीं होता है। और एक बात याद रखो, जो हमारा शेडेड पोल मोटर होता है इसका डायरेक्शन ऑफ रोटेशन कौन सा डायरेक्शन में रोटेट करता है, यह अनशेडेड पोर्शन से शेडेड पोर्शन की तरफ रोटेट करता है, मीन्स इस डायरेक्शन में रोटेट करता है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर। देन देखो next question, for hot wire type instrument hot wire made up of. देखो जो हॉट वायर टाइप इंस्ट्रूमेंट होता है उसमें जो हॉट वायर होता है वो कौन सा मटेरियल का होता है, फॉस्फोरस ब्रॉन्ज का होता है, या फिर निकल क्रोमियम एलॉय का होता है, या फिर स्टेनलेस स्टील का होता है, या फिर प्लाटिनम इरिडियम का होता है। Very very important, hot wire instrument में जो हॉट वायर होता है वो हमारा प्लाटिनम इरिडियम का होता है। Option number D is the correct answer. ये वाला फिगर देखो, इसमें ये जो ब्लैक वाला वायर है ये होता है हमारा हॉट वायर इंस्ट्रूमेंट, ये हमारा प्लाटिनम इरिडियम का होता है। तो ऑप्शन नंबर डी होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो next question, welding generator will have. देखो जो वेल्डिंग जनरेटर होता है उसके उसमें लैप वाइंडिंग होता है, या फिर आइदर लैप और वेव वाइंडिंग हो सकता है, या फिर वेव वाइंडिंग होता है, या फिर नॉन ऑफ दीज. तो इसका आंसर होगा देखो जो वेल्डिंग होता है उसमें हमें लार्ज करंट, ज़्यादा करंट की जरूरत होता है और लो वोल्टेज की जरूरत होता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए होगा lap winding, option number A is the correct answer. क्योंकि जो लैप वाइंडिंग होता है यहाँ पर लो वोल्टेज होता है, हाई करंट होता है, और जो वेव वाइंडिंग होता है इस पर हाई वोल्टेज लो करंट होता है, ये आपको याद रखना होगा। और वेल्डिंग के लिए हमें हाई करंट की जरूरत होता है, इसीलिए हम लैप वाइंडिंग करते हैं। और ये lap winding low voltage high current, wave winding high voltage low current, ये आपको याद रखना होगा। तो option number A is the correct answer. Then देखो next question, fuse is normally a. देखो जो फ्यूज होता है वो एक पावर फैक्टर करेक्टिंग डिवाइस होता है, या फिर वोल्टेज लिमिटिंग डिवाइस होता है, या फिर करंट लिमिटिंग डिवाइस होता है, या फिर पावर लिमिटिंग डिवाइस होता है। ये बहुत आसान सा क्वेश्चन है। जो फ्यूज होता है वो हमारा करंट लिमिटिंग डिवाइस होता है। ऑप्शन नंबर सी होगा इसका करेक्ट आंसर। देन देखो नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखो, एन एमीटर, जो एमीटर होता है इसको हम सीरीज में कनेक्शन करते हैं और जितना करंट मेजर करना होता है सारे के करंट इसके थ्रू फ्लो होता है, या फिर इसको हम पैरेलल में कनेक्शन करते हैं और जितना करंट मेजर करना होता है उसका कुछ पार्ट इसके थ्रू फ्लो होता है, या फिर पैरेलल में कनेक्शन करते हैं और करंट जो करंट फ्लो करना होता, मेजर करना होता है सारे के सारे करंट इसके थ्रू फ्लो होता है, या फिर इसको हम सीरीज में कनेक्शन करते हैं और जितना करंट मेजर करना होता है उसका कुछ कुछ पार्ट इसके थ्रू फ्लो होता है। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखो, जो एमीटर होता है उसको हम पहले सीरीज में कनेक्शन करते हैं और ये देखो, ये फिगर देखो, इसमें ये है एमीटर। जब हम इस वायर के थ्रू जितना करंट फ्लो होता है मेजर करना होता है तो उस वायर में हम इसको सीरीज में कनेक्शन करते हैं, क्योंकि जितना करंट फ्लो होता है इसके थ्रू सारे के सारे करंट इस एमीटर के थ्रू थ्रू फ्लो होता है, जिससे ये मैं इसको मेजर करने के लिए आसान होता रहता है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर ए होगा, जो एमीटर होता है वो सीरीज में कनेक्शन होता है और करंट जितना करंट होता है सारे के सारे current measure flow through this, इसके थ्रू करंट फ्लो होता है और उसको वो मेजर करता है। तो option number A is the correct answer. और आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।